तो चलिए दोस्तों देखते है कि कैसे लेनो जुक जेटू पे कस्टम रॉम रिकर्जन रिमिक्स इंस्टॉल करनी है सबसे पहले आपने मेरे पहले वाल वीडियो में देखा हुगा कि कैसे अपने फॉन के बूट लोडर को अनलोग करना है कैसे अपने फॉन पे TWRP कस्टम रिकर्वरी इंस्टॉल करनी है तो चलिए इस वीडियो में देखते है कैसे कस्टम रॉम इंस्टॉल करते है और अपने फॉन को उसके साथ साथ ही रूट किसे करना है वो भी सबसे पहले स्यू चप कीजिए अपने फॉन को कि उसके बाद कोई भी वोल्यूम अप या वोल्यूम डाउन की दबाएए अब यहां आप सुनोगा रिकावरी इस पर जाएए और पाव बटन दबाएए अब यहां सबसे पहले अपने फोन का बेक अप ले लीजिए पहले जो यह ZUI रोम थी उसका ताकि अगर फ्यूचर में कोई भी प्रोब्लम हो जाए तो आपको यह काम है बेक अप इसमें आप जो भी चाहिए उन सब चीजों का बेक अप ले लीजिए मैं सभी का ले लेता हूँ डेटा केस शिस्टम बूट रिकावरी फिमवेर और बूत लोड़र बहुत कुछ हो यह भी इतना सायद काफी होगा सब चीजों का बेक अब ले रहा है सब चीजों का बेक अप दोस्तों अगर आपको पता नहों कि कैसे अपने जुक जेटू का बूट लोडर लेनो जुक की साइड पर से डाउड करना है आसान तरीके से जो साइन अप के प्रॉब्लम में उसके बीना और और कैसे इस बूट लोडर को अनलोग करना है और TWRP कस्टम रिकवर इंस्टॉल करनी है तो आप मेरा पहले वाला वीडियो जाके देख सकते हैं इसमें मैंने बताया है दोस्तों के मेरा क्वालिटी के लिए सोरी लेकिन जो हो सका मैंने किया लेकिन इतना ही है फुल ही और फोकस का बहुत प्रॉब्लम है यह लेकिन आपका आइडिया आ जाएगा कि क्या करना है इसमें बस कत्म होगी प्रोसेस अब बेक कीजिए बेक अब यह रिस्टोर हो गया अब चलिए इससे जो बेक अप था उसे PC में ले ले लेते है इसका यह फीचर अच्छा है कि आप फाइल को भी एक्सेस कर सकते हैं चलिए हो गया वापस आ जाते हैं फोन पर अब बहुत चलो वह एस और जी एप्स और कि सुपर एस्यू रूट सब इस्टोर कर लेते हैं इस्टोर पर किल किजिए अपने फाइल जो थी उसे सिलेक्ट किजिए कर गई सबसे पहले यह इस्टोर कर लेते हैं और दोस्तों इंस अभी का डिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा रिकर्शन में में सूपर एस्यू सबका आप वहां जाके उन्हें आसनी से डाउड कर सकते हैं बस किजिए स्वाइब तो कन फ्रेस अब यह इंस्टोल हो रहा है करना रिमिक्स यह क्या हुआ अपडेटिंग पार्टिशन डिटेल्स कांट इंस्टोल दिस पेकेज उन टॉप ओफ इंप्लेट डेटा प्लिस ट्राइए ओ स्वारी दोस्तों हम यह वाइप करना सब लिट करना रिशेट करना भूल गया थे चलिए सब्सक्राइब कर लेते हैं वाइप एडवांस वाइप देल्विक डेटा कैस सिस्टम कर यह स्वाइप टू वाइप वाइप अब जाए इंस्टॉल पाइप को यह विकाज़ने मिक्स सब्सक्राइब टू कंफर फ्लेस वापस हो रहा है अब्डेट इन पार्टेशन डीटेल्स ओके डून चली लगता है हो गया वापस आते हैं रूट स्टेटेशन अने बल्ड अब यह सुपरेश्यू और जीबिन दोने इंस्टॉल कर लेते हैं एड्मोर जीब पर किजिए स्वाब तो कंफर्म फ्लेस सुपरेश्यू हो रहा है इंस्टॉल सुपरेश्यू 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 अब यह जीबिन सुपर है गुगल एप्लिकेशन सब इंस्टॉल दोस्तों मैं फोकस करना भूल जा रहा हूं कि आप साथ ही सब इतना क्लिरली देखने ही पाएंगे लेकिन आपको आइडिया है जाएगा कि क्या कुछ करना है और अगर कुछ भी प्रॉब्लम हो या फिर कुछ भी हो जाए बीच में तो मुझे कॉमेंट्स में बताना मैं आपके जितनी हो सकतनी है करने के ट्राइग करू अब देखो रूट हो गया जी अपस इंस्टोल हो गए गोगल एपस रिकर्जन रिमिक्स रिस्टोल हो गई और बेकप भी ले लिया है सब कुछ हो गया हाँ दोस्तों लगता है सब कुछ हो गया कुछ बाकी नहीं तो चलिए अब रिबूट करते हैं जिसमें अच्छा खास अब टाइम में दूसरी इंस्टोल कर भी पड़ेगी चलिए रिबूट सिस्टम सब्सक्राइब इंस्टोल टी डी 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 एप ओके ओके ठीक हो गया यह देखिए आगा रिकर्जन रिमिक्स का हो गया लोगो कुले निमेशन हैं दोस्त आपको क्या लगता है जुक सेटू के लिए सबसे अच्छी हो सबसे स्टेबल रॉम कौन सी है जो भी आपका जवाब होनी के कमेंट सेक्शन में जरू बताना ताकि मुझे और दूसरी लोगों को भी आइडिय मिले और फ्यूचर मैने वारे वीडियो के लिए चैनल को सबस्क्राइब कर लेना दोस्तों सोरी फोकस के लिए अब मैं ये बेजिक फ्रोसेस सब का लेता हूँ और ये डिवाइस में स्टोरेज भी बहुत कम बच्छी है इसलिए पूस्ट कर लेता वीडियो को दोस्तों लगता है महां फोन अब तियार हो गया है चलो चेक कर लेते हैं ये रहा दूस्तों हमारा नया यूजर इंटरफैस काफी कूल रहा है लग रहा है दिखने में यह हमारे सारे एक में बेक अप कर लिए जितने भी थे एक सो असी नबे जितने अब थे वह सब बेक अप हो जाएगा अभी हाँ दोस्तों ये वो टिपिकल जेड यूजर से काफी अच्छा लग रहा है दिखने में नेट बंद कर लेता हूं फ्री नहीं है वाइफाई ओन ये देखे दोस्तों ये रहा हमारा रिकर्शन दे मिक्स जो की ओल्मोस्ट यूर एंडरी जैसा ही लग रहा है ये आप देख सकते हैं जो मैंने दूसरे वीडियोस में जो मैंने पहले देखा था जो मैंने पहले देखा था उसमें सेटिंग्स काफी अलग थी अब लग रहता है इन लोगों ने चैंज कर दिया है सब कुछ यहां एक ही लाइन में है पहले जैसे कि आपको साथ मालूम होगा वो सब यहां पर अलग अलग टेप्स थे लेकिन अब यह सब एक ही लाइन में है यह देखिए यहां पर सब कुछ अलग अलग अब अब अब